नमस्कार दोस्तों, Creative life with kokal में आपका स्वागत है।
राजा पृथु ने कहा, हे महर्षि, आप, अब आप यह कहिए कि भगवान विष्णु ने वहाँ जाकर क्या किया था? जलंधर की पत्नी का पतिव्रत कैसे भ्रष्ट हुआ? नारद जी बोले, जलंधर के नगर में जाकर भगवान विष्णु ने उसकी पतिव्रता स्त्री वृंदा का पतिव्रत भंग करने का विचार किया। वह उसके नगर में एक उद्यान में जाकर ठहर गए और रात में उसको स्वप्न में दिखाई दिए। उनकी माया और अद्भुत कार्य पद्धति थी और फिर उनकी माया द्वारा जलंधर पत्नी पतिव्रत वृंदा वृंदा ने रात में ये स्वप्न देखा कि उसके पति नग्न होकर सिर पर तेल लगाए महर्षि पर चढ़ा हुआ जो शुंभ <clears throat> महर्षि काले रंग के फूलों की माला पहने हुए हैं और उसके और उसके चहुं ओर हिंसक जीव हैं। वह सिर मुंडाए हुए अंधकार में दक्षिण दिशा की ओर जा रहे हैं। उनके, उसने अपने नगर को समुद्र में डूबा हुआ देखा और इस प्रकार के भय से वह बहुत भयानक स्वप्न से डर गई। फिर तत्काल ही वह जाग पड़ी और स्वप्न के संबंध में विचार करने लगी। इतने में उसने सूर्य को उदा होते हुए देखा तो उसने उसे एक छिद्र दिखाई दिया और वह कांतिहीन हो गई। उसे, उसने अनिष्ट जाना। यह भयभीत होकर रोने लगी। वह छज्जे पर गई, अटारी पर चढ़ी, भूमि पर उत्तम मगर उसको कहीं भी पर भी शांति प्राप्त न हुई। फिर वह अपनी दो सखियों के साथ लेकर उपवन में गई, परंतु वहाँ पर भी उसको चैन न पड़ा। फिर वह जंगल में निकल गई, वहाँ पर भी उसको चैन न आया। वन में उसने सिंह के समान दो भयंकर राक्षसों को देखा, जिससे वह अत्यंत भयभीत होकर वहाँ से भागने लगी। उसी क्षण वहाँ पर अब उसने शिष्यों सहित एक मौनी तपस्वी आ गया। भयभीत वृंदा उसके गले में हाथ डालकर उससे अपनी रक्षा के लिए याचना करने लगी। मुनि ने अपनी एक ही हुंकार में उन दोनों राक्षसों को वहाँ से भगा दिया। वृंदा को आश्चर्य हुआ। वह भय से मुक्त होकर मुनिनाथ को हाथ जोड़कर प्रणाम करने लगी और कृतज्ञता का ज्ञापन किया। फिर उसने मुनि से अपनी युद्ध रतपति के संबंध में उसकी कुशल अक्षेम का प्रश्न किया। मुनि ने मौन होकर आगे पीछे देखकर कहा, कहना ही चाह, चाहा कि उसी समय दो वानर मुनि ने के समझ आकर हाथ जोड़कर खड़े हो गए और जो ही मुनि ने मुकुटी संकेत किया तो ही वह उड़कर आकाश में चले गए। फिर जलंधर का सिर व धड़ लेकर मुनि के पास आ गए। तब वृंदा अपने पति का मृत हुआ जानकर मूर्छित होकर पृथ्वी पर गिर पड़ी और अनेक प्रकार के वचन कहकर दारुण विलाप करने लगी। तत्पश्चात उसने उस मुनि से कहा, हे कृपया निधे, आप मेरे पति को जीवित कर दीजिए। पतिव्रत परायण दैत्य पत्नी ऐसा कर कहकर दुख को के श्वासों को छोड़ती हुई मुनीश्वर के चरणों में गिर गई। वह शिवजी द्वारा युद्ध में मारा गया, अतः एव जीवित नहीं हो सकता, क्योंकि जिसे भगवान शंकर मार देते हैं वह कदापि जीवित नहीं हो सकता। परंतु शरणागत की रक्षा सनातन धर्म है, अतः मैं कृपया कर इसे जलाए देता, जला देता हूँ। नारद जी कहते हैं कि वह मुनि साक्षात विष्णु ही थे, जिन्होंने कि यह सब माया फैला रखी थी। वह वृंदा के पति को जीवित करके अंतर्ध्यान हो गए। जलंधर ने उठकर वृंदा का आलिंगन किया और कहा, मुख और उसका मुख चूमा। वृंदा भी पति को जीवित हुआ देख अत्यंत हर्षित हुई। तब तक तब तक सब बातों को संपन्न समझा। तत्पश्चात वृंदा स्काम हो बहुत दिन तक उसी वन में अपने पति के साथ विहार करती रही। फिर वह एक दिन उनसे सूरत व संभोग काल के अंत में भगवान विष्णु को पहचान लिया। अतः उन्हें ताड़ित करती हुई बोली, हे प्राय स्त्री के गमन करने वाले विष्णु, तुम्हारे सील को धिक्कार है। मैंने जान लिया है कि तुम वही मायावी तपस्वी तुम ही थे। हे राजन, ऐसा कहकर परम क्रोध को पतिव्रता वृंदा ने अपने तेज को प्रकट करते हुए श्राप दिया, जो तुमने अपनी माया से दो राक्षस मुझे दिखाए थे, वही दोनों राक्षस किसी समय तुम्हारी भी स्त्री का हरण करेंगे और उसके विरह में दुखी होकर तुम वानरों की सहायता से वन में भ्रमण करोगे और यह सर्वेश्वर जो इस एक समय तुम्हारा शिष्य बना है, यह वहाँ तुम्हारा साथी रहेगा। ऐसा कहकर कहकर पतिव्रता वृंदा भगवान विष्णु के लाख मना करने पर भी अग्नि में प्रवेश कर गई। ब्रह्मा आदि देवता आकाश से आकर प्रवेश देखते रहे। वृंदा के शरीर का तेज श्री पार्वती जी के शरीर में चला गया और आकाश में जय जय शब्द होने लगा। पतिव्रत धर्म के प्रभाव से वृंदा ने मुक्ति प्राप्त। राजा पृथु ने कहा, हे देवर्षि, इसके पश्चात युद्ध में क्या हुआ और वह दैत्य कैसे मारा गया? कृपया कर अब उस अद्भुत कथा को मुझे कहिए। देवर्षि नारद जी बोले, जब गिरजा वहाँ से अदृश्य हो गई और गंधर्वी माया भी विलीन हो गई, तब भगवान वृषध्वज चैतन्य हो गए। उन्होंने लौकिकता व्यस्त व्यस्त करते हुए बड़ा क्रोध किया। फिर भगवान शंकर जलंधर से युद्ध करने लगे। जलंधर शंकर के बाणों को काटने लगे, परंतु जब कटा काट न सके तो उसने माया के पार्वती बनाकर अपने रथ पर बाँध लिया, जो शुंभ निशुंभ द्वारा विद्यमान थी और विलाप कर रही थी। तब अपनी प्रिय पार्वती को इस प्रकार कष्ट में पड़ा देखकर लौकिक लीला दिखाते हुए भगवान शंकर प्रकृत जनों से की तरह व्याकुल हो गए और उन्होंने अग्निपुंज की तरह भयंकर रौद्र रूप धारण कर लिया। अब उनके रौद्र रूप को देखकर कोई भी दैत्य उनके सामने खड़ा होने में समर्थ न हो सका और सब भागने छिपने लगे। यहाँ तक कि शुंभ निशुंभ भी युद्ध में स्थित होने को सामर्थ्य न कर सके। जलंधर की सारी माया क्षण मात्र में ही नष्ट हो गई। संग्राम में चारों ओर हाहाकार होने लगी। शिवजी ने उन भागते हुए शुंभ और निशुंभ को शाप देकर बड़ी धिक्कार दी और उनसे कहा, तुम दोनों बड़े दुष् दुष्ट हो। तुमने मेरा बड़ा अपराध किया है। तुम पार्वती को मारते थे और अब युद्ध में से भागते हो। मार, भागते को मारना पाप है। इससे अब मैं तो तुम्हें नहीं मारूँगा, परंतु गौरी तुम्हें अवश्य मारेगी। शिवजी के ऐसा कहने पर समुद्र पुत्र जलंधर क्रोध में अग्नि के समान प्रज्वलित हो उठा। उसने शिवजी का घोर बाण वर्षा कर दी, पृथ्वी पर अंधकार कर दिया। तब उस दैत्य की ऐसी चेष्टा देखकर भगवान शंकर बड़े ही क्रोधित हुए और उन्होंने अपने चरण गुप्त से बनाए हुए सुदर्शन चक्र को चलाकर उनका सिर काट दिया। एक प्रचंड शब्द के साथ उसका सिर गिर पड़ा और महान हाहाकार होने लगा।
अगजन पर्वत के समान उसके शरीर में से दो खड़क हो गए। उसके रुद्र से संग्राम भूमि व्याप्त हो गई। सारी पृथ्वी विह्वल हो गई। शिव आज्ञा से उसका रक्त और मांस महान गौरव के में जाकर रक्त का कुंड हो गया तथा उसके शरीर का तेज निकलकर शंकर जी के शरीर में प्रवेश हो गया। जैसे कि वृंदा का तेज गौरी के शरीर में प्रविष्ट हुआ था। जलंधर को मारा हुआ देख देवता गंधर्व और सर्व प्रसन्न हो। दोस्तों, आशा है आपको जलंधर और भगवान शिव का युद्ध का ये हमारी कहानी का रोचक तथ्य पसंद आया होगा। हम इसका दूसरा भाग कल की वीडियो में आप लोगों के साथ साझा करेंगे। दोस्तों, वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक और शेयर से मेरा बहुत ही मोटिवेशन बढ़ता है। नमस्कार।